YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए युवा उद्यमियों से बात की। मोदी ने उन उद्यमियों से बात की जिन्होंने स्टार्टअप इंडिया के तहत अपना स्वरोजगार स्थापित किया है। प्रधानमंत्री ने कहा कि आज हमारा युवा रोजगार मांगने वाला नहीं बल्कि रोजगार देने वाला बन रहा है। हम दुनिया के सबसे युवा देशों में से एक हैं। पीएम मोदी ने कहा कि पिछले चार साल में सरकार ने युवाओं की ताकत को बढ़ाने के लिए काम किया है। स्टार्टअप इंडिया की शुरुआत करने का मकसद युवा को शक्ति देना था। पीएम ने कहा कि पहले स्टार्टअप सिर्फ टीयर वन सिटी में होते थे, लेकिन हमने बल दिया कि इसे टीयर टू, टीयर थ्री में ज्यादा स्टार्टअप हो सके। प्रधानमंत्री ने कहा कि आज देश में सिर्फ शहर ही नहीं बल्कि गांव के युवा भी आगे बढ़ रहे हैं। इस दौरान उन्होंने कुछ आंकड़े भी जारी किए हैं। उन्होंने कहा है कि अभी तक जो स्टार्टअप शुरू हुए हैं उनमें से 45 फीसदी महिलाओं के द्वारा शुरू किए गए हैं। इस दौरान प्रधानमंत्री ने देश के कई हिस्सों में युवाओं से सीधे बात की और उनके अनुभव को जाना। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इससे पहले भी नमो ऐप के जरिए उज्ज्वला योजना, मुद्रा योजना, स्किल इंडिया समेत कई अन्य योजनाओं के लाभार्थियों से बात कर चुके हैं।
कि मैं उन नौजवानों से जुड़ने जा रहा हूं जिन्होंने अपने विचारों को, अपनी कल्पना को एक आकार दिया है और उसके साथ सफलता की राह पर आगे बढ़े हैं। आप सब वो युवा उद्यमी हैं जिन्होंने स्टार्टअप इंडिया के माध्यम से अपने कौशल को अवसर से जोड़ा, अपना स्वयं का उद्यम शुरू किया और अपने जैसे और कई युवाओं को रोजगार भी दिया।